Hello friends and welcome to our channel CreateGhar and our next video. मेरा नाम है प्रभात। आज का हमारा टॉपिक है SWEEP। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। SWEEP टूल भी एक्सट्रूजन की तरह ही सबसे ज्यादा यूज होने वाला टूल है हमारा रेविट के अंदर। SWEEP के हेल्प से हम मोल्डिंग के डिजाइन्स या और भी कई तरह की डिजाइन्स को हम अपने रेविट मॉडल के अंदर यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। अभी आपको ये डिजाइन एक दिख रही होगी, तो ये हमने बनाई है SWEEP की हेल्प से, जो कि बहुत ही ज्यादा इजीली हमारे पास बनके आ जाती है। SWEEP को अगर हमें यूज करना है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, चलिए देखते हैं। सेम वही हमारा प्रोसेस होगा जैसे हमने एक्सट्रूजन में देखा था, जो कि हमारी लास्ट वीडियो थी। अगर आपको देखना है तो आप वहां से देख सकते हैं। हम आर्किटेक्चर टैब में गए, उसके बाद कंपोनेंट, उसके बाद मॉडल इन प्लेस, उसके बाद यहाँ पे हमें नेम सेलेक्ट करना है, उसके बाद केस वर्क, ओके, ओके के बाद यहाँ पे नेम, तो नेम अभी हम कुछ भी नहीं देंगे, उसके बाद ओके। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे ये सारे टूल्स ओपन होके आ जाते हैं, एक्सट्रूजन, ब्लेंड, रिवॉल्व। तो यहाँ से हमें सेलेक्ट कर लेना है SWEEP को। SWEEP को सेलेक्ट करने के बाद ये सारे टूल हमारे पास ओपन होके आ जाएंगे। अभी ये लगा है विजुअल स्टाइल हमारा रियलिस्टिक पे, तो हम इसे चेंज करके लगा लेते हैं सबसे पहले तो हिडन लाइन पे, ताकि हमारा जो वर्क है वो थोड़ा सा इजी हो जाए। जैसे ही आप SWEEP कमांड के अंदर आओगे तो हमारे पास यहाँ पे ऊपर कुछ ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि स्केच पाथ और पिक पाथ। एक्सट्रूजन में हम क्या करते थे, हमें प्लेन को सेट करना होता था एक्सट्रूजन को क्रिएट करने से पहले, और यहाँ पे SWEEP के अंदर हमें क्या करना है, हमें सेलेक्ट करना है अपने पाथ को, यानी कि जो पाथ होगा हमारा जिसके अराउंड हमारा जो SWEEP डिजाइन है वो क्रिएट होगा। उसके लिए आपको करना क्या है, सिंपली पिक पाथ पे एक बार क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन आएगा पिक थ्री डी एजेस, तो आपको इस पे एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है अपनी सारी एजेस, जहां जहां पे आपका जो डिजाइन है वो वहां तक जाएगा। उसके बाद अब आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है एजेस, जहां जहां पे आपको डिजाइन को क्रिएट करना है। तो अभी हमारी जो एजेस होंगी वो होंगी पूरे घर का जो चारों सरफेस है वहां पे, तो हम यहाँ पे एजेस एक एक करके सेलेक्ट कर लेते हैं। ये जो हमारा फ्लोर है उसकी जो आउटलाइन थी हमने इसको पहले एक बार सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद अब हम और सारी एजेस को इसी तरह से सेलेक्ट कर लेंगे। तो हमारी जितनी भी एजेस थी, यानी कि हमारा जो फ्लोर प्लान का जितने भी आउटलाइंस थी, हमने उन सभी को यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। हमने राइट साइड से स्टार्ट किया था इसको सेलेक्ट करते हुए, और इसी को सेलेक्ट करते हुए हमने यहाँ पे हमारा जो पूरा रेक्टेंगुलर शेप था हमारे फ्लोर प्लान का, हमने उसे सेलेक्ट कर लिया है। ठीक है, तो हमारी आउटलाइंस थी, यानी कि हमारी जो एजेस थी वो सारी सेलेक्ट हो गई हैं। उसके बाद अब आपको यहाँ पे सिंपली टिक कर देना है। टिक करने के बाद जब आपने एजेस को सेलेक्ट किया था तो हमारे पास जो ये प्लस का साइन दिख रहा है ये हमारे पास बनके आ गया था। तो अब आपको करना क्या है, इसको आप फ्रंट साइड में लगा लो। फ्रंट यानी कि आपका जो ये प्लस का साइन है ये किसी एंगल से नहीं दिखना चाहिए। तो जब फ्रंट पे लगाओगे तो आपका जो प्लस का साइन है वो आपको कुछ एग्जैक्ट इस तरह से ही यहाँ पे देखने को मिल जाएगा बिल्कुल सामने वाला सरफेस। तो आप चाहे तो फ्रंट लगा लो या तो इधर से बैक लगा लो, बट आपको ध्यान यही देना है कि आपका जो प्लस का साइन है वो आपको यहाँ पे कुछ इस तरह से ही देखने को मिले। हमने यहाँ से बैक लगा लिया है सपोज, ठीक है। तो हमारी जो एजेस थी वो भी हमने सेलेक्ट कर लिया। अब हमें करना क्या है, यहाँ पे हमें अपनी डिजाइन को क्रिएट करना है। हमें करना क्या है, हमें सिंपली इस प्लस वाले साइन पे एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऊपर राइट साइड में हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन एक आ जाता है एडिट प्रोफाइल का, तो आपको क्लिक करना है एडिट प्रोफाइल पे। तो अब हमें यहाँ पे एक डिजाइन को क्रिएट करना है। ये डिजाइन यहाँ पे पहले से ही बनी हुई है। और एक चीज, अगर आपने यहाँ पे एजेस को सेलेक्ट किया है तो जरूरी नहीं है कि आपकी जो डिजाइन है वो इसी पे बने, आप डिजाइन कहीं ऊपर या कहीं नीचे किसी भी जगह पे बना सकते हो, बट आपको ध्यान ये देना है कि आपकी जो भी डिजाइन हो वो इसी सरफेस पे हो, प्लस के साइन के पास में ही हो। अभी हमारा प्लस का साइन यहाँ पे है, बट हम डिजाइन क्या है थोड़ा सा नीचे क्रिएट करेंगे। तो हमने यहाँ से डिजाइन को क्रिएट करना स्टार्ट किया। तो इन सभी टूल का यूज करके हमने यहाँ पे ही अपने लिए ये डिजाइन क्रिएट कर लिया। सारी डिजाइन को क्रिएट करने के बाद अब आपको सिंपली यहाँ पे जो टिक का ऑप्शन दिया है इसको टिक कर देना है, फिर से टिक। जैसे ही आप टिक करोगे तो आपकी जो डिजाइन है जो आपने अभी क्रिएट करी है वो यहाँ पे क्रिएट होके आपके पास आ जाएगी। फिर से टिक, यानी कि कमांड से बाहर। उसके बाद हम यहाँ से लगा लेते हैं रियलिस्टिक। अभी जो डिजाइन हमने क्रिएट करी वो यहाँ पे कितनी आसानी से और कितनी इजीली बन के हमारे पास आ चुकी है। इसी तरह से हम यहाँ पे चले एक डिजाइन को और क्रिएट करते हैं। हम यहाँ से पहले तो लगा लेते हैं हिडन लाइन। उसके बाद अब हमें जो डिजाइन को क्रिएट करना है वो हम सपोज करते हैं अपने इन विंडोज के ऊपर, ठीक है। उससे पहले ये जो ऊपर डिजाइन अभी हमने क्रिएट की थी हम इसको कर देते हैं डिलीट। हमने इस पर एक बार क्लिक किया और उसको कर दिया डिलीट, और हम इसको भी डिलीट कर देते हैं, ठीक है। अब हमें अपने इन विंडोज के ऊपर डिजाइन को क्रिएट करना है, जैसा कि मोल्डिंग का डिजाइन। हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले हम कुछ एक्सट्रूजन का वर्क कर लेते हैं। तो हमने मॉडल इन प्लेस यहाँ से कोई भी सेलेक्ट कर लेंगे, ओके। उसके बाद उसके बाद इसका नेम फिर से ओके, एक्सट्रूजन हमने यहाँ से सेलेक्ट किया, सेटअप प्लेन। यहाँ पे अभी क्या है, बहुत ही सिंपली हमने एक्सट्रूजन की हेल्प से एक डिजाइन को क्रिएट किया है, बट हमें यहाँ पे क्रिएट करना है अपने लिए एक Moulding Design को, ठीक है, जिसके लिए हम यूज करते हैं यहाँ पे SWEEP कमांड का। तो हम फिर से वही सेम प्रोसेस, हम SWEEP कमांड को एक्टिवेट करेंगे। उसके बाद अब हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना है पाथ को, यानी कि एजेस को। तो हमने पिक पाथ पे क्लिक किया, उसके बाद पिक थ्री डी एजेस। उसके बाद यहाँ से हमें जहां जहां पे अपने डिजाइन को क्रिएट करना है हमें उसी के अकॉर्डिंग अपनी एजेस को क्रिएट कर लेना है। तो सबसे पहले हम इस लाइन को, उसके बाद इस लाइन को, उसके बाद इस लाइन को, हमें डिजाइन पूरे विंडो के ऊपर चाहिए तो उसके बाद इसको और उसके बाद इसको, सारी एजेस को हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है जहां जहां पे हमें अपने डिजाइन को क्रिएट करना है। उसके बाद टिक, उसके बाद यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन आ गया है एडिट प्रोफाइल का, हमने एडिट प्रोफाइल पे क्लिक किया।
क्लिक करने के बाद ये प्लस का साइन अभी आपको यहाँ पे दिख रहा है, बट जो प्लस का साइन है वो हमें कुछ इस तरह से नहीं दिख रहा है, वो हमें सिंपली एक लाइन दिख रही है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे लगा लेना है फ्रंट व्यू। फ्रंट व्यू लगाने के बाद अब हमारा जो प्लस का साइन है वो यहाँ पे कंप्लीट तरीके से दिख रहा है, ठीक है। अब हमें यहाँ पे क्रिएट करना है हमारी मोल्डिंग की डिजाइन को, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक छोटी सी ऐसे ही डिजाइन को क्रिएट कर लेते हैं। तो इन सभी टूल्स का यूज करके हमने यहाँ पे अपने लिए एक ऐसे ही कोई भी डिजाइन को क्रिएट कर लिया है। आपको ये ध्यान जरूर देना है कि आपकी जो भी डिजाइन यहाँ पे क्रिएट हो रही है ये क्लोज लूप में होनी चाहिए, कहीं से भी ओपन नहीं होनी चाहिए या कोई भी लाइन एक के ऊपर एक नहीं आनी चाहिए, वरना आपकी जो डिजाइन है वो यहाँ पे क्रिएट नहीं होगी। तो इस प्लस के साइन के ऊपर ही हमने ये डिजाइन को क्रिएट कर लिया है। आप चाहें तो ऊपर या नीचे कहीं पे भी अपने डिजाइन को क्रिएट कर सकते हैं, बट हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, मोल्डिंग के डिजाइन को क्रिएट कर रहे हैं, तो इसलिए हमने यहाँ पे डिजाइन को क्रिएट कर लिया है। उसके बाद टिक, उसके बाद फिर से टिक। अब हमारी जो मोल्डिंग की डिजाइन थी वो हमारे पास यहाँ पे कुछ इस तरह से बन के आ चुकी है। यहाँ से विजुअल स्टाइल हम लगा लेते हैं रियलिस्टिक। तो अब जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, अभी जस्ट हमने यहाँ पे विंडो के ऊपर ये एक्सट्रूजन से थोड़ा सा पहले वर्क किया, उसके बाद हमने SWEEP कमांड की हेल्प से अपने लिए यहाँ पे मोल्डिंग की जो डिजाइन थी वो हमने क्रिएट कर ली है। उसके बाद आपको जो भी टेक्सचर सप्लाई करना है वो आप अपनी मोल्डिंग के डिजाइन पे अप्लाई कर सकते हो। तो इतनी ईजिली हमारे पास जो हमारी मोल्डिंग की डिजाइन थी वो क्रिएट होके आ चुकी है। इसी तरह से यहाँ पे आप बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट तरह की डिजाइन्स को क्रिएट कर सकते हो। जरूरी नहीं है कि वो मोल्डिंग की ही डिजाइन हो। आगे आने वाले वीडियोस में आपको बताऊंगा कि हम SWEEP कमांड की हेल्प से अपने लिए यहाँ पे बेड शीट्स कैसे बना सकते हैं या कर्टन कैसे बना सकते हैं, ये सारी चीजें यहाँ पे हम डिफरेंट डिफरेंट ट्राई करते रहेंगे। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। For latest updates, floor plans, house design के लिए आप हमारे पेजेस को भी फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you so much.